नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे dhat rog swapndosh Chipchipa Pani को बंद करने के उपायों के बारे में। इससे पहले दोस्तों की वीडियो स्टार्ट करें, आपसे निवेदन है वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है दोस्तों और नए वीडियो बनाने के लिए हम प्रेरित होते हैं। दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के वीडियो। दोस्तों आज की इस वीडियो में dhat rog swapndosh और Chipchipa Pani के उपायों के बारे में बताया जाएगा। दोस्तों ये उपाय है गिलोय। जहाँ दोस्तों dhat rog swapndosh और Chipchipa Pani को पूरी तरह बंद करने में कारगर उपाय है गिलोय। आपको इसको किस प्रकार उपयोग करना है, कैसे इसका इस्तेमाल करना है, ये सारी जानकारी आपको बता देते हैं। दोस्तों आपको गिलोय जंगल में मिल जाएगी। यदि जंगल में नहीं मिलती है तो किसी खेत खलिहान के आसपास मिल जाएगी। यदि वहाँ नहीं मिलती है तो आप इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। दोस्तों इसकी जड़ आती है, इसकी जड़ काफ़ी कारगर होती है और वही इस नुस्खे में काम आती है। दोस्तों इस जड़ को आपको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है और इसे किसी पत्थर या ईमान दस्ते की वजह से कूट लेना है। कूटने के बाद इसे एक गिलास पानी में गर्म करने के लिए रख देना है। दोस्तों जब एक गिलास पानी गर्म होकर आधा गिलास हो जाए तब इसे छान लेना है। दोस्तों चूँकि ये कड़वी होती है और आप इसे सीधे रूप में पी नहीं सकते, इसलिए इसमें आप थोड़ी सी गुड़ या थोड़ी सी मिश्री मिला सकते हो। दोनों को मिला लेने के बाद अच्छे से इसको गर्म हो जाने के बाद आधा कप पानी शेष रह जाने के बाद आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ये उपाय इतना कारगर है कि आपकी भूख काफ़ी इंक्रीज़ होगी, आपकी जो धातु रोग स्वप्न दोष और Chipchipa Pani है वो पाँच से सात दिन में बंद हो जाएगी। दोस्तों गिलोय को आयुर्वेद में अमृत के तुल्य माना गया है। ये आपकी धातु रोग ही नहीं बाकी आपके शरीर की जितनी भी प्रॉब्लम है, गैस, अपच, भूख की समस्या, स्किन की समस्या, बालों की समस्या आदि सारी समस्या को दूर करके आपको निरोगी काया प्रदान करती है। इसलिए दोस्तों गिलोय का सेवन आपको उचित तरीके से करना चाहिए। दोस्तों इसकी ज़्यादा मात्रा आपको हानि पहुंचा सकती है, इसलिए दोस्तों आपको गिलोय का एक या दो टुकड़ा ही इस्तेमाल करना चाहिए और दिन में केवल एक बार इस्तेमाल करना चाहिए। हफ्ते में इसे आप दो से तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके ज़्यादा सेवन से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नए वीडियो पाने के लिए हमारी बेल आइकन प्रेस को क्लिक कीजिएगा।